हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन क्लिक करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, एक बहुत ही शानदार खबर हम लोग को इसी हफ्ते देखने को यहाँ पे मिली थी। एंड अगर हम लोग लॉन्ग टर्म की बात करें तो डेफिनेटली इस खबर का कोई ना कोई फ़ायदा हम लोग को ज़रूर यहाँ पे होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। पर जैसे कि आपको पता ही है कि कुछ कंपनियाँ ऐसी होती है जो कि इन्वेस्टेबल होती है, जहाँ पे आप इन्वेस्टमेंट लॉन्ग टर्म के लिए कर सकते हो। एंड कुछ कंपनियाँ ऐसी होती है जिनके लिए न्यूज़ तो अच्छी है बट येस वो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टेबल नहीं होती है। सो इन सारी चीज़ों को हम लोग को कवर करना है स्टेप बाय स्टेप। मतलब पहले तो हम लोग कवर करेंगे कि एग्जैक्टली न्यूज़ क्या है, देन सेकंड कि इस न्यूज़ का जो फ़ायदा रहेगा वो कौन से स्टॉक्स को यहाँ पे मिलेगा एंड कौन सी गलती मिस्टेक्स आपने यहाँ पे नहीं करनी है। तो इन तीन पॉइंट्स में ये वीडियो रहने वाला है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले न्यूज़ तो पता होनी चाहिए, तभी जाके हम लोग शेयर्स को स्टडी यहाँ पे कर पाएंगे। तो दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है कि कॉम्पिटिशन, कॉम्पिटिशन कैसा रहता है। एज अ कस्टमर हमेशा अच्छा रहता है क्योंकि कस्टमर को बहुत का, कुछ मतलब अच्छा खासा फ़ायदा यहाँ पे मिल जाता है। सो दोस्तों, कंपटीशन हर जगह पे होता है। सो ऐसा ही एक कंपटीशन हम लोग को अभी इंडिया लेवल पे देखने को मिल रहा है, स्टेट लेवल पे देखने को मिल रहा है, जो कि एक हेल्दी कंपटीशन है। मतलब अगर हम लोग यहाँ पे भारत देश को देखें, ठीक है, चलो मैं एक, अ, मैप ओपन कर लेता हूँ कोई तो, तो ठीक है, ये वाला मैप मैंने ओपन कर लिया। तो आपको पता ही है कि बिजनेस वाइज जो कॉम्पिटिशन हम लोग को देखने को मिलता था तो ज़्यादा मैक्सिमम प्रोजेक्ट कहाँ पे जाते थे। बेसिकली अगर आप हिस्ट्री उठाकर देखोगे तो पॉपुलरली महाराष्ट्र, गुजरात, इन स्टेट्स में हम लोग को ज़्यादा प्रोजेक्ट जाते हुए देखने को मिलते थे। पर दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, चीज़ें बदलती रहती है एंड ये बदलना भी ज़रूरी है क्योंकि पूरे एंटायर इंडिया को अगर आगे लेके जाना है तो हर एक स्टेट को आगे बढ़ना पड़ेगा। बिजनेस वाइज के हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ। एंड ऐसी चीज़ें अभी हम लोग को होती हुई देखने को मिल रही है। मतलब आप सभी लोगों को पता है कि यस, जो बड़े-बड़े इन्वेस्टर अभी आ रहे हैं, विदेश से भी इन्वेस्टमेंट लेकर आ रहे हैं, ये चीज़ें अभी हम लोग को अलग-अलग स्टेट में देखने को मिल रही है। मतलब हाल ही में ही हम लोगों ने ये चीज़ कहाँ पे देखी थी? यस, उत्तर प्रदेश में देखी थी कि नहीं? यस, डेफिनेटली देखी थी। देन उसके बाद, उसके पहले हम लोग कहाँ पे देखा था हम लोगों ने? हमने ओडिशा में देखा था। बहुत ही ज़बरदस्त इन्वेस्टमेंट ओडिशा ने रेस किया था। बड़े-बड़े इन्वेस्टर आए थे डोमेस्टिक लेवल के, इंटरनेशनल लेवल पे, जिन्होंने प्रॉमिस किया था कि वो बहुत बड़े-बड़े वहाँ पे प्लांट्स लगाएंगे, बिजनेस खड़े करेंगे एंड बिजनेस खड़ा होगा तो आपको पता ही है कि रोजगार मिलेगा। एंड यही चीज़ें अभी हम लोग को अलग-अलग स्टेट में होते हुए देखने को मिल रही है। अभी जो नेक्स्ट स्टेप है वो यहाँ पे हम लोग को पंजाब में भी होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। एंड अगर हम लोग अभी इस वीडियो की बात करें तो कौन से स्टेट की बात होने वाली है, तो दोस्तों बात होने वाली है यहाँ पे Andhra Pradesh की। यस दोस्तों, Andhra Pradesh की अगर हम लोग बात करें तो ज़बरदस्त मैसिव इन्वेस्टमेंट या फिर आप बोल सकते हो एम ओ यू वहाँ की गवर्नमेंट ने अलग अलग बिजनेस पर्सन्स के साथ यहाँ पे क्या किया है, साइन किया है। एंड वो कौन कौन से बिजनेस अभी सेटअप वहाँ पे होने वाले हैं वो अभी मैं आपके सामने यहाँ पे रखने वाला हूँ। सो दोस्तों आप देख सकते हो ये जो हम लोग को ग्लोबल इन्वेस्टर समिट देखने को मिला था Andhra Pradesh में, तो विकास विशाखापट्टनम, ये तो आप सभी लोगों को पता ही होगा, राइट, बहुत ही पॉपुलर है। तो विशाखापट्टनम की अगर हम लोग बात करें तो वहाँ पे हम लोग को ये सारी चीज़ें देखने को मिली है। सो कुल मिला के अगर हम लोग बात करें तो आप देख सकते हो समवेयर अराउंड Andhra Pradesh की जो सरकार है, गवर्नमेंट है, तो उन्होंने कितना एमओयू साइन किया, लगभग अराउंड 11 लाख करोड़ के आसपास। इतना बड़ा हम लोग को ये डील्स यहाँ पे फिलहाल तो होती हुई देखने को मिली है। मतलब कितने सारे बिजनेसेस यहाँ पे सेटअप होंगे एंड कितने सारे रोजगार सेटअप हो जाएंगे, मतलब इसके चलते जनरेट हो जाएंगे, आप अंदाज़ा लगा सकते हो। एस्टिमेट किया जा रहा है लगभग 6 लाख के करीब यहाँ पे लोगों को अभी रोज़गार यहाँ पे मिल सकते हैं, जस्ट बिकॉज ऑफ ये इन्होंने इतना बड़ा डील यहाँ पे कर लिया है। तो डेफिनेटली अभी हम लोग को देखना है कि कौन-कौन से बिजनेसमैन यहाँ पे आए हैं एंड कहाँ कहाँ पे वो पैसा लगाने वाले हैं एंड कौन से शेयर्स ऐसे हैं जो कि आप चाहो तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से इन्वेस्टमेंट करने के लिए अपने रडार के ऊपर रख सकते हो। ये सारे पॉइंट्स को मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत कर लेते हैं Andhra Pradesh. बहुत सारी चीज़ें दोस्तों, अलग अलग सेक्टर हैं। तो सबसे पहले टूरिज्म सेक्टर को उन्होंने यहाँ पे बढ़ावा देने की बात की। लगभग आप देख सकते हो 120 एमओयू साइन हुए हैं जिसकी वर्थ है लगभग 22,000 करोड़। यस दोस्तों, एंड टूरिज्म की अगर हम लोग बात करें तो इसमें किसने सबसे ज़्यादा पार्टिसिपेट किया है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों कि ओबराय ग्रुप हम लोग को सामने आते हुए देखने को मिला है, जिन्होंने एमओयू साइन किया है। किस चीज़ के चलते? लग्जरी विला रिसोर्ट्स वो यहाँ पे क्या करने वाले हैं, सेटअप करने वाले हैं। तो बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ हम लोग को फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिल रही है। अब इस चीज़ के चलते अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आप यहाँ पे कह सकते हो कि ओबेरॉय रियल्टी इस कंपनी को अपने रडार के ऊपर स्टडी पर्पस के लिए रख सकते हो। देखिए अगेन कहना चाहूँगा, मैं कोई डिस्क्लेमर मतलब रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ, ये क्लियर कट डिस्क्लेमर है। मैं डेली बेसिस के ऊपर आपको शेयर मार्केट सिखाने की कोशिश करता हूँ, तो शेयर्स तो आपको बताने ही पड़ेंगे। सो ओबेरॉय रियल्टी को इसका फ़ायदा मिलेगा, पर एक मुद्दे की बात है, क्या इसका फ़ायदा शेयर प्राइस को ज़्यादा मिलेगा या नहीं मिलेगा? तो दोस्तों ज़्यादा नहीं मिलेगा। तो ऐसा भेदभाव क्यों बोल रहे हो सर, प्रोजेक्ट तो मिल रहे हैं ना। तो दोस्तों ओबेरॉय रियल्टी है ना, ये रियल इस्टेट वाली कंपनी है। तो ये जो होटल्स बनाती है, हॉस्पिटैलिटी का जो काम करती है ना, वो उनका जो कॉन्ट्रीब्यूशन है ना पूरे बिजनेस में वो बहुत ही कम है, लेस देन 10 टू 5% भी हो सकता है। चलो मैं इसका प्रूफ भी दिखाता हूँ। ये देखिए मैंने ओबेरॉय के अभी के जो नंबर्स हैं वो आपके सामने यहाँ पे ओपन किए हैं, जो कि नंबर्स मतलब आप सिर्फ इतना ही देख लेना कि कंपनी का इसके पहले का इनकम कितना था, 162,946, ठीक है, रुपीज़ इन लैक्स करोड़ रहते हैं। उसमें अगर आप बाइफर्केशन देखोगे कि कहाँ से रेवेन्यू आता है, तो रियल इस्टेट से रेवेन्यू देखिए कितना आता है, 162 में से 158 तो वहीं से आता है। सो हॉस्पिटैलिटी का कितना आता है, केवल 4000 या फिर 4200। तो इसलिए मैंने कहा कि ये न्यूज़ अच्छी तो है, बट इसका अर्थ ये नहीं कि आप ओबेरॉय रियल्टी को ब्लाइंडली जाके खरीदो, क्योंकि अल्टीमेटली अगर आप इसको खरीदते हो तो मैक्सिमम ये माना जाएगा कि आप रियल इस्टेट में ही पैसा यहाँ पे लगा रहे हो, क्योंकि पूरा उसी के ऊपर ये कंपनी हम लोग को रन होते हुए देखने को मिल जाती है।
सो, ये था पहला स्टॉक जो कि आपको पता होना चाहिए। नो डाउट रियल एस्टेट में भी अगर देखा गया, वैसे तो रियल एस्टेट सेक्टर इतना कुछ खास होता तो नहीं, बट स्टिल उसमें अगर आप मुझे पूछोगे कि क्या ओबेरॉय रियल्टी अच्छा करता है तो यस डेफिनेटली अच्छा करता है, बट डोंट एक्सपेक्ट कि यहाँ पे 200, 500, 1000 परसेंट के रिटर्न्स बनेंगे, एक डिसेंट रिटर्न्स यहाँ पे बनते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो हवाई जहाज़ मतलब एयरपोर्ट्स की यहाँ पे बात कर रही है। एंड एयरपोर्ट्स की अगर हम लोग बात करें तो GM Rao, so GM Rao हम लोग को अभी जो ये समिट हुआ था वहाँ पे प्रेजेंट थे एंड उन्होंने क्या बोल दिया, GMR group to invest 5000 करोड़ Andhra Pradesh में जो एयरपोर्ट होने वाला है तो इससे रिलेटेड वो खर्च करने वाले हैं। कितना, 5000 करोड़। सो डेफिनेटली GMR group का स्टॉक मार्केट में अवेलेबल भी है, GMR airport infrastructure करके। बट क्या ये खरीदने लायक है? थर्टी एट रुपी का ये स्टॉक है। पाँच साल का डेटा देखेंगे तो वन ट्वेंटी फाइव परसेंट के रिटर्न्स तो ज़रूर देखने को मिलते हैं, बट शेयर प्राइस बिल्कुल ऐसे मतलब बोलते हैं ना फ्लैट चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है। एयरपोर्ट में बहुत अच्छा खासा बिजनेस देखने को मिल जाता है, बट लंबी अवधि का चार्ट पैटर्न देखिए। देखिए ये कंपनियां बुरी नहीं है, बट जैसे बोलते हैं ना कि अगर आप मल्टी हर, हर किसी को ना मल्टी बैगर रिटर्न्स चाहिए तो उसके हिसाब से ये कंपनियां बनी नहीं है। तो निवेश कहाँ पे करना है और कहाँ पे नहीं भी करना है ये भी आपको पता होना चाहिए। नो डाउट कंपनी अच्छी है, यहाँ पे देखा गया तो कंपनी का बिजनेस भी यहाँ पे चलेगा, इस एयरपोर्ट्स में देखा गया तो बहुत अच्छा बिजनेस ये करते हैं, बट डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि हाँ इन्वेस्टेबल नहीं है, ये एक पॉइंट आप लोगों को पता है यहाँ पे होना चाहिए। देन अगर हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट की बात करेंगे दोस्तों तो यस रिन्यूएबल सेक्टर, ये तो हमेशा रहता ही रहता है, किसी भी आप इन्वेस्टर समिट में चले जाओ एंड वहाँ पे अगर देखा गया तो एक ग्रुप है जो बार बार इसके ऊपर फोकस लगाया हुआ है एंड वो है Reliance industry. So Reliance industry plan to set up 10 gigawatt solar project in Andhra Pradesh and इसके चलते उन्होंने कहा है लगभग पचास हज़ार नौकरियां इस प्रोजेक्ट से जनरेट होने वाली है। सो डेफिनेटली इस चीज़ के चलते हमने क्या करना है, reliance के ऊपर फोकस रखना है। यस reliance ये इन्वेस्टेबल कंपनी ज़रूर है, बट अगेन कह रहा हूँ रिकमेंडेशन नहीं है, आपको खरीदना है नहीं खरीदना है वो आपके ऊपर है। हमें इसका बहुत पुराना शेयर होल्डर हूँ, लॉन्ग टर्म कुछ मतलब स्टॉक्स जो है मेरे पास राइट, उसके हिसाब से अगर देखा गया तो पाँच साल में one fifty three, one sixty three percent के रिटर्न्स मिल जाना डेफिनेटली अच्छी बात यहाँ पे होती है। फिलहाल पिछले कुछ सालों से एक थोड़ा सा कंसोलिडेशन फेज में ही चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है, बट ओवरऑल देखा गया तो इंडस्ट्री या फिर ये ग्रुप, ये जो शेयर है बहुत ही धमाकेदार है, बहुत बड़ी कंपनी है एंड लगातार हम लोग को एक्सपोनेंशियली ग्रो होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो, देखा गया तो उत्तर प्रदेश में भी उन्होंने ऐसा ही ऐलान किया था, तो वैसी ही चीज़ें अभी हम लोग को Andhra Pradesh में भी होते हुए देखने को यहाँ पे मिली है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे Nitin Gadkari जी, यस वो भी वहाँ पे प्रेजेंट थे, उन्होंने भी कुछ पॉइंट्स यहाँ पे हाईलाइट करके बताए, जैसे कि आप देख सकते हो कि जितने भी पोर्ट्स देखने को मिल जाते हैं जो Andhra Pradesh में है उसको लिंक करने का काम किसके साथ, नेशनल हाईवे के साथ, राइट, फोर लेन नेशनल हाईवे के साथ, वो Nitin Gadkari जी ने यहाँ पे बोला है कि वो सारी चीज़ें होती हुई देखने को मिल रही है। तो डेफिनेटली आप सब लोगों को पता है इसके चलते जो टाइम रहता है लैगिंग टाइम वो कम होते हुए देखने को मिलेगा, तो अच्छा खासा चीज़ होते हुए देखने को मिल सकती है। अभी मतलब इनडायरेक्टली उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर की बात यहाँ पे की है। अभी ऐसी कौन सी कंपनी है जो कि Andhra Pradesh में इंफ्रास्ट्रक्चर का बिजनेस करते हुए देखने को मिल जाती है या फिर उन्होंने पहले इससे रिलेटेड कुछ प्रोजेक्ट्स किए हैं, तो दोस्तों पहली कंपनी है नो डाउट इंफ्रास्ट्रक्चर की king Larsen and Toubro. L N T हम लोग को Andhra Pradesh में भी देखने को मिल जाती है, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स उन्होंने Andhra Pradesh में एग्जीक्यूट भी किए हैं, तो आप चाहो तो एल एन टी को स्टडी कर सकते हो। अगेन कह रहा हूँ ये कंपनी बहुत स्लो चलती है, विप्रो जैसा ही ये स्टॉक है, आप चाहो तो इसको ऐसा भी बोल सकते हो। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो गायत्री प्रोजेक्ट्स, ये भी कंपनी हम लोग को Andhra Pradesh में अच्छा खासा बिजनेस करते हुए देखने को मिल जाती है, बट बट ये इन्वेस्टेबल नहीं है। अ, अगर आप इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न भी देखोगे, ये देखिए ऊपर से ऐसा गिरा हुआ है। अभी देखा गया ना तो एक जो बोलते हैं ना कमज़ोर रिटेल इन्वेस्टर, उसके लिए सबसे बेस्ट स्टॉक कौन सा, यस वो इसी स्टॉक को ट्रैक करेगा। क्यों? प्राइस सात रुपये का है ना, खरीद लेंगे हम लोग इसको, कितना भी हो जाए पचास हज़ार डाल देंगे बट खरीद लेंगे। तो ये बेवकूफ़ी बिल्कुल भी नहीं करनी। एटलीस्ट जो smkc इस चैनल को देखता है तो उन्होंने तो ये तो मतलब बात दिमाग से तो निकाल देनी चाहिए, बट स्टडी होनी चाहिए, इसलिए ये सारी चीज़ों को मैं कवर यहाँ पे कर रहा हूँ। आप इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेना, सब कुछ वहीं से समझ में आ जाएगा। So Gayatri project definitely Andhra Pradesh में इनका प्रेजेंस है, इन्वेस्टमेंट के लायक तो बिल्कुल भी नहीं है। देन देखा गया तो एनसीसी लिमिटेड, ये भी कंपनी, अ, देखा गया तो Andhra Pradesh में काम करती है, बट ये भी इन्वेस्टमेंट के लायक नहीं है। बहुत सारे लोग गुस्सा भी हो जाएंगे, इन्वेस्टमेंट के लायक नहीं है तो सर बताते क्यों? देखिए शेयर मार्केट में यही चीज़ है, कहाँ पे पैसा लगाना चाहिए वो पता होना चाहिए, उसी के साथ साथ कहाँ पे पैसा नहीं भी लगाना चाहिए ये भी पता होना चाहिए। सो एनसीसी की बात करें तो इसके पहले भी मैंने इससे रिलेटेड वीडियो बनाकर बताया था कि ये ट्रेडिंग वाले स्टॉक है, इनमें वो जोश नहीं है। देखिए इतने सारे लोगों ने पैसा लगाकर बैठे हुए कई साल हो गए, वो इंतजार ही कर रहे हैं कि भागेंगे भागेंगे करके, राइट। तो इनमें कोई ज़्यादा दम देखने को नहीं मिलता है। वैल्यूएशन अट्रैक्टिव रहते हैं नो डाउट, बट बिजनेस तो होना चाहिए ना। तो ये एक प्रॉब्लम हम लोग को देखने को मिल जाती है। सो Andhra Pradesh में इनका भी प्रेजेंस है, बट, uh, इग्नोर करोगे तो ही ठीक रहेगा। देन एक और कंपनी है, उसका नाम मुझे इतना याद नहीं आया है, I guess I V R C L, आप चेक कर लेना। अ, यही एक कंपनी आप लोगों को शायद से मिल जाएगा। मुझे ऐसा लगता है डीलिस्ट भी हो गई होगी, पेनी स्टॉक बन गया है। ये भी Andhra Pradesh में काम कर, इंफ्रा से रिलेटेड ही काम करती थी, कंस्ट्रक्शन। सो चाहो तो उसको भी स्टडी कर सकते हो। लग, लग तो नहीं रहा है कि वो कंपनी रहेगी, मैंने चेक करने की कोशिश की थी, शायद से डीलिस्ट हो चुकी होगी। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे cement, यस दोस्तों cement इंडस्ट्री की अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो ज़बरदस्त हम लोग को यहाँ पे वापसी, हम कह सकते हैं वापसी मतलब तो Adani ग्रुप, यस दोस्तों Adani ग्रुप अभी हम लोग को Andhra Pradesh में जो इन्वेस्टर का जो समिट हुआ था वहाँ पे Adani ग्रुप की ओर से करण Adani का प्रेजेंस हम लोग को देखने को मिला एंड उन्होंने अनाउंसमेंट भी किया है। क्या अनाउंसमेंट किया है? टू न्यू cement प्लांट्स, उसी के साथ साथ data centre in Andhra Pradesh. So definitely हम यहाँ पे कह सकते हैं कि, अ, हिंडनबर्ग के जो रिपोर्ट आने के बाद जो Adani के शेयर ज़बरदस्त गिरे थे, उसके बाद उत्तर प्रदेश में भी इन्वेस्टर समिट हुआ था, ग्लोबल इन्वेस्टर समिट, बट वहाँ पे Adani का प्रेजेंस देखने को नहीं मिला था, ना तो किसी ने मतलब दूसरे ने किसी ने रिप्रेजेंट किया था, राइट। तो इसके चलते बहुत ज़्यादा चर्चा ही हुई थी कि, अ, आगे क्या होने वाला है करके। सो चलिए कोई बात नहीं, Andhra Pradesh की अगर हम लोग बात करें वहाँ पे Adani जी की ओर से करण Adani हम लोग को प्रेजेंस रहते हुए देखने को मिले एंड प्लस उन्होंने cement से रिलेटेड एंड डेटा सेंटर से रिलेटेड अनाउंसमेंट भी यहाँ पे कर दिया है। सो एक पॉइंट देखने को मिला, इसके चलते आप चाहो तो acc ambuja cement को स्टडी पर्पस के लिए रडार के ऊपर रख सकते हो, बट इनकी कहानी डिफरेंट है, आप सभी लोगों को पता ही है। यस, जो Adani ग्रुप का जो अपना मसला चल रहा है उसके चलते अगर कुछ उन्नीस बीस हुआ तो इनमें कभी भी गिरावट यहाँ पे हो सकती है, तो ये एक रिस्क भी आप लोगों को पता होनी चाहिए। सो आशा करता हूँ दोस्तों कि एग्जैक्टली अभी पूरे देश में यहाँ पे क्या चीज़ें चल रही है वो आपको इस वीडियो से पता चल गई होगी एंड इसके चलते Andhra Pradesh भी अभी हम लोग को ज़बरदस्त आगे बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। तो ऐसी और भी अलग अलग स्टेट्स में ये चीज़ें हम लोग को देखने को मिलेगी। सो, कौन से स्टेट में क्या इन्वेस्टमेंट आ रहा है, क्या इन्वेस्टमेंट नहीं आ रहा है, ये सारी चीज़ों के ऊपर आप लोगों ने फोकस एज ए इन्वेस्टर यहाँ पे रखना होता है। एंड अगर कोई कंपनी अगर आपको इसमें इंटरेस्ट है ही तो फिर आप आगे बढ़ने का भी विचार वहाँ पे कर सकते हो। तो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपर्ली कमेंट सेक्शन में बता देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएंगे ताकि आप शेयर मार्केट को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।